नमस्कार इन खबर में आपका स्वागत है समाज़दी पाल्टी के संस्थापक और उत्तर प्रदेश के तीन बार के मुख्य मंत्री मुलायम सिंग यादो कल पंच तत्व में विलीन हो गए पैतरिक गाउं साइफ़ाई के मेला ग्राउंड में उनका अंतिम संस्कार किया गया पिता मुलायम सिंग यादो के अंतिम संसकार के बाद आज सुबा सपा के राष्टिय ध्यच अखलिस यादो उनकी अस्थिया लेने पहुचे इसके बाद अखलेश सुद्धी करण संसकार के लिए परिवार के साथ मुलायम सिंग के भाई अभैराम के घर पर पहुचे जहां पर बेटे अखलेश यादो, अरजुनी यादो, परतीक यादो, सिवपाली यादो, धर्मेंद्र यादो और परिवार के अन लोगों ने मुन्डन संसकार करवाया बता दे, परंपरा की अंसार सैफाई में तेरुई संसकार नहीं होता है लिहाजा, अंतेश्ट के 11 दिन बाद सुध्धी करण का आयोजन होगा, इसके लिए लोगों को निमंत्रण भी भेजा जा रहा है दरसल, सैफाई की परंपरा है कि तेरुई संसकार से गरीब परिवार पर आर्थिक बोज़ परता है लिहाजा, आर्थिक रूप से मजबूत परिवार भी इसे नहीं करता ताकि समाज के अन लोगों को भी इसे करने के लिए बाद ना होना पड़े बता दें, अखले स्यादों ने पिता की अस्थिया लेने के बाद एक भावुक तूट भी किया टूट में उन्होंने लिखा आज पहली बार लगा बिन सूरज के उगा सवेरा एसे ही तमाम जानकारी के लिए आप जुड़े रहिए इन खबर के साथ